ओम श्री हनुमते नमः। Shreehanuman Astrology प्रिय मित्रों नमस्कार। आज आपको बताएंगे, आपसे चर्चा करेंगे इस वीडियो में Surya Rashi Parivartan के बारे में। अभी तक सूर्य मकर राशि में चल रहे थे, आप सभी जानते हैं, लेकिन अब 13 फरवरी प्रातः नौ बज के चवालीस मिनट पर, नौ बजकर चवालीस मिनट पर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। कुंभ राशि शनि की मूल त्रिकोण राशि है, तो सूर्य की शत्रु राशि कहलाती है। तो इसका क्या शुभाशुभ प्रभाव घटित होगा Surya Rashi Parivartan का, आपको इसकी जानकारी देंगे। देखिए मित्रों, पहले थोड़ा सा समझ लें, सूर्य को ग्रहराज कहते हैं, यानी ग्रहों का राजा। और सूर्य का जो, इसे ग्रह का राजा इसलिए कहते हैं क्योंकि सूर्य आपको सभी को पता है, आपको प्रकाश देता है, आपको तेज ओजस्विता देता है, आपको ताकत देता है, आपको उत्साह देता है, आपके अंदर जोश उमंग पैदा करता है। और अगर सूर्य ना हो तो पूरी सृष्टि अंधकार में हो जाए। तो सूर्य का आपकी जन्म कुंडली में बहुत बड़ा रोल है। सूर्य का जो संबंध है पिता से, इसका सीधा संबंध है। सूर्य को हमारी जन्म कुंडली में, हमारी ज्योतिष में पिता कहा गया है और आत्मा का कारक है, पूर्व दिशा का स्वामी है, अग्नि तत्व है। शुभ स्थिति होने पर, अगर आपकी जन्म कुंडली में सूर्य की स्थिति शुभ है तो सूर्य जातक को बहुत ऊंचाइयों पर पहुंचाता है, बहुत नेम फेम, प्रसिद्धि, यश, मान, कीर्ति, यानी जातक जहां भी जाता है सूर्य के समान चमकता है। उसके अंदर बहुत तेज ओजस्वी होती है, हर आदमी उससे अट्रैक्ट होते हैं और शासन करने की प्रवृत्ति भी सूर्य के अंदर होती है। राज्य पक्ष में सरकारी नौकरियों में उच्च पदों की प्राप्ति, बड़े मंत्री पद, यानी नेम फेम, जातक जहां भी जाता है अग्रगण्य रहता है और उसकी इंपॉर्टेंस बढ़ती है, उसकी अहमियत बढ़ती है। अशुभ स्थिति होने पर, बहुत प्रयत्न करने पर, बहुत मेहनत करने पर, बहुत अच्छा कार्य करने पर, अच्छा सोचने पर समय समय पर अपयश कर का भागीदार बनना पड़ता है और शायद उतना नेम फेम आपको नहीं मिल पाता। समय समय पर ये प्रॉब्लम थोड़ी आपके साथ तो घटित होती है। तो मित्रों, यह जो फलादेश है चंद्र राशि पर आधारित है।
अगर आपको अपनी चंद्र राशि नहीं मालूम है तो अपने प्रचलित नाम से देख लीजिए। चैनल पर नए हैं तो आपसे विनती है सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं। वीडियो अच्छी लगे कमेंट बॉक्स में जाएं, लिखें जय श्री राम, जय श्री हनुमान। देखिए मित्रों, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे तुला राशि वाले जातकों के ऊपर Surya Rashi Parivartan का क्या शुभ अशुभ प्रभाव घटित होगा। यहां पर जो स्थिति आपकी बन रही है, सूर्य आपके चौथे सॉरी पंचम स्थान में उन्होंने ट्रांजिट किया है। पंचम भाव में प्राय सूर्य बहुत अच्छा फल नहीं देते और ये शत्रु राशि में है, शनि के राशि में पिता पुत्र है, सूर्य पिता है तो शनि पुत्र है। वैसे भी काल पुरुष की कुंडली में, हमारी जन्म कुंडली के अंदर ज्योतिर्विदों के अनुसार सूर्य सूर्य का सीधा संबंध पिता से, यानी पिता का भी कारक है। आत्मा का तो कारक है ही है, लेकिन पिता का भी कारक है। तो यहाँ पर पंचम स्थान में ऑलरेडी शनि भी संचार कर रहे हैं अपनी मूल त्रिकोण राशि में। शुक्र वहां थोड़ा मैनेज कर रहे हैं पंद्रह तारीख तक, लेकिन पंद्रह को शुक्र भी ट्रांजिट कर जाएंगे और तेरह को सूर्य परिवर्तन, तो थोड़ा वहां पे irritation, frustration, confusion, temper short, स्वभाव में चिड़चिड़ापन, मेंटल स्टेबिलिटी में कमी, डिसीजन लेने की पोजीशन नहीं, थोड़ी क्रोध उत्तेजना की स्थिति, मेंटली थोड़ी डिस्टर्बेंसेस क्रिएट होगी। संतान पक्ष को लेकर चिंता, टेंशन, कोई मतभेद, डिफरेंसेस, उनकी हेल्थ हेल्थ में कोई प्रॉब्लम, विवाह शादी में प्रॉब्लम, नौकरी, बिजनेस या पढ़ाई में कोई दिक्कत, जिस वजह से आप थोड़े चिंतित रहे, थोड़ा संतुष्टि के भाव में कमी आ सकती है संतान पक्ष को लेकर। विद्यार्थी वर्ग के लिए इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन, कन्फ्यूजन, एकाग्रता के भाव में कमी, लेकिन आप प्रयास करते रहिए। चूंकि सूर्य जब राशि परिवर्तन करते हैं तो शुरू के दस दिन ज़्यादा प्रभावी रहते हैं, उसके बाद धीरे धीरे प्रभाव कम होना शुरू हो जाता है। तो इसलिए आप अपना प्रयत्न आप करते रहें, अपनी पढ़ाई सुचारू रूप से स्टार्ट रखें, एकाग्र होकर मन लगाकर पढ़ाई करें और डिग्री, मास्टर डिग्री लेने के लिए प्रयास रहते हैं कीजिए। दस पंद्रह दिन के बाद अच्छे फलों की आपको प्राप्ति होगी। लेकिन थोड़ा यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है, धैर्य और संयम आपको रखना है, थोड़े उपाय करने हैं, ये आपको अंत में बताएंगे। उस लेकिन सूर्य की जो सप्तम दृष्टि यहाँ पर बैठते हैं, सप्तम भाव को पूर्ण दृष्टि से देखते हैं, तो इनकी सप्तम दृष्टि आपके लाभ स्थान पर पड़ी स्वग्रही अपनी राशि पर, यह बहुत शुभ स्थिति है। यहाँ पर आ, अचानक से आपको बड़े धन की प्राप्ति होगी। जहां से आपका पैसा आता है, धन आता है, एक स्रोत बने हुए, सोर्स ऑफ इनकम बनी, उसमें कोई रुकावट है, व्यवधान आ रही थी, वो दूर होंगे, सुचारू रूप से धन का आगमन स्टार्ट होगा और बड़े धन की प्राप्ति होगी। आपके बड़े भाई बहन, मित्र वर्ग, उनके बीच में आपकी इंपॉर्टेंस, आपका नाम, आपकी प्रसिद्धि, आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, आपकी अहमियत बढ़ेगी और उनसे आपको लाभ गेन करेंगे। यह एक अच्छी स्थिति है, शुभ स्थिति है। लेकिन करियर व्यवसाय को लेकर बहुत जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लें, कोई बहुत बड़ा बदलाव लाए लाने के लिए थोड़े टाइम के लिए रुक जाएं, शुरू के दस पंद्रह दिन, तेरह तारीख के बाद। वैसे भी सूर्य एक महीने में राशि चेंज कर लेते हैं। देवगुरु बृहस्पति की पंचम दृष्टि तो वहां पर आपको फायदा कर रही है, निश्चित रूप से आपको फायदा पहुंचा रही है।
और लेकिन यहाँ पर सूर्य वहां से अष्टम है, तो कोई अगर कोई नौकरी में कोई बड़ा परिवर्तन आप करना चाह रहे हैं, कोई नौकरी चेंज करना चाह रहे हैं, तो थोड़े समय के लिए रुक जाए। कार्य व्यवसाय बिजनेस में कोई आप बड़ा परिवर्तन करना चाह रहे हैं तो थोड़े समय के लिए रुक जाए। अपना प्रयास करते रहें, लेकिन इसको अंजाम आप 10-15 दिनों के बाद दें या फिर एक महीने के बाद दें, तो निश्चित रूप से शुभ फलों की प्राप्ति होगी। जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लें, नहीं तो थोड़ा नुकसान हो सकता है। और थोड़ा अगर आप थोड़ा इंतजार कर लेते हैं, प्रयास कीजिए, लेकिन इसको अंजाम 15-20 दिन के, 10 दिन के बाद दीजिए, तो निश्चित रूप से स्टेबिलिटी मिलेगी, तरक्की उन्नति के मार्ग प्रशस्त होंगे। जितनी मेहनत एफर्ट्स करेंगे उसके अनुसार आपको शुभ फलों की प्राप्ति भी होगी। दाम्पत्य जीवन के लिए ठीक रहेगा। पति पत्नी के मतभेद डिफरेंसेस दूर होंगे, एक दूसरे का बेनिफिट लाभ सहयोग मिलेगा, नए विवाह शादी के संबंध बन सकते हैं, प्रेम संबंध चल रहे हैं विवाह शादी में तब्दील हो सकते हैं, बिजनेसमैन है, व्यवसायी है, पार्टनरशिप में कार्य करना चाहते हैं, तो थोड़ा जल्दबाजी में निर्णय मत लें, हो सके तो थोड़े समय के लिए इसको टाल दें, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा धोखा, चीटिंग, थोड़ा नुकसान बिजनेस व्यवसाय पार्टनरशिप में हो सकता है। पति पत्नी में एक दूसरे की हेल्थ डिस्टर्ब हो सकती है, कोई थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, यहाँ थोड़ा आपको ध्यान देने की थोड़ी सी ज़रूरत है। और उसके बाद यहाँ पर जो स्थिति आपकी बन रही है, लेकिन सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका ठीक रहेगा, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी जब सूर्य परिवर्तन करेंगे। छोटी मोटी यात्राएं ट्रैवलिंग करते हैं, वहाँ से लाभ गेन करेंगे, नए संबंध, नए कॉन्टैक्ट्स बढ़ेंगे, नेम फेम बढ़ेगा, प्रसिद्धि आपको मिलेगी। छोटे भाई बहन, मित्र वर्ग, सहकर्मी, पड़ोसी, वेल विशर, मिलने जुलने वाले लोग, उनसे अपने संबंधों को ठीक रखें, उनके बीच में इंपॉर्टेंस अहमियत बढ़ेगी, लाभ गेन करेंगे, सहयोग गेन करेंगे। ओवरऑल मित्रों देखिए, तुला राशि वाले जातकों के लिए यह जो फलादेश है चंद्र राशि पर है, हर वीडियो में आपको बताता हूँ, लेकिन जो आपकी लगन कुंडली, जन्म कुंडली होती है, उसका सर्वाधिक महत्व होता है, मेन इंपॉर्टेंस होती है। अगर तुला राशि वाले जातकों की लगन कुंडली, जन्म कुंडली के अंदर सूर्य या किसी अन्य ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके अनुकूल आपके पक्ष में चल रही, तब संभवतः आपको दुष्प्रभाव कम देखने को मिलेंगे और आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। और अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर भी किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके अनुकूल नहीं है, आपके पक्ष में नहीं, तब संभवतः थोड़े दुष्प्रभाव देखने को मिल तो मिल सकते हैं, थोड़ी परेशानी आपके सामने उत्पन्न हो सकती है। तो एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर कराएं। दोनों चीज़ें टैली होती हैं, शत प्रतिशत परिणाम सामने आते हैं, उससे आप लाभान्वित होते हैं। छोटे छोटे उपाय करने से करोगे दुष्प्रभाव से बचते हैं, आप लाभ गेन करते हैं। उपाय के तौर पर यहाँ पर आपके लिए भी जरूरी बनता है तुला राशि वाले जातकों के लिए सूर्य भगवान को प्रतिदिन अर्घ्य दें, एक तांबे का लोटा ले लें, उसमें कुमकुम डालें, चीनी डालें, 3 बार गायत्री मंत्र से अभिमंत्रित करें, ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः कहते हुए सूर्य भगवान को अर्घ्य दें। वहीं पर खड़े होकर 1 मिनट तक ओम घृणी सूर्याय नमः का जाप करें और रविवार को तांबे का सिक्का बहते पानी में सिर के ऊपर 3 बार घुमाकर प्रभावित करें, खाड़ी में या समुद्र में।
गुड़ वाले मीठे चावल प्रतिदिन पक्षियों को खिलाएं, गुड़ वाली शक्कर प्रतिदिन काली चींटियों को खिलाएं। श्रद्धा विश्वास के साथ किया गया आपका यह उपाय निश्चित रूप से आपको सूर्य के दुष्प्रभाव से बचाएगा और तरक्की उन्नति के मार्ग आपके प्रशस्त होंगे। सुखी रहे, स्वस्थ रहे, हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। जय श्री राम, जय श्री हनुमान।